Blog में। आज मैं बात करूंगा SSC GD cut off के बारे में। <clears throat> यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने 2021 का डाटा लिया हुआ है, जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ थी उसी से रिलेटेड मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, एकदम एक्यूरेट कट ऑफ बताऊंगा। वीडियो में बने रहना, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि मैंने पूरा एनालिसिस किया हुआ है। बाकी आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आप देखेंगे टोटल वैकेंसी थी पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर और टोटल फॉर्म पड़े थे यहाँ पर पच्चीस से साठ, मतलब पचपन से साठ लाख लगभग फॉर्म पड़े थे अप्रॉक्स में से ये है। उसके बाद यहाँ कट ऑफ जो पीईटी के लिए गई थी, यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए, यहाँ पर फाइनल कट ऑफ डेढ़ से लगभग पाँच नंबर के बीच में इंक्रीज हुई थी। ये अलग अलग जगह की थी, यानी अलग अलग स्टेट की थी। तो यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ पूरा ओवरऑल कट ऑफ के बारे में। तो यहाँ देखेंगे जो हमारा पहला स्टेट है यूपी है, उत्तर प्रदेश से आप देखेंगे तो यूआर की कट ऑफ गई थी छाछठ, ईडब्ल्यूएस की तिरसठ गई थी, एससी की आप देखेंगे तो अंठावन गई थी। मैंने यहाँ पर पूरा छाटा हुआ है, अगर आप जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर डाउनलोड करेंगे तो वहाँ आपको नक्सल, बॉर्डर एरिया, तमाम तरह के कट ऑफ मिक्स मिलेंगे। तो वहाँ आप समझ हो सकता है बहुत सारे लोग ना जान पाए, इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पर जनरल एरिया की कट ऑफ उठाई है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे जनरल एरिया की कट ऑफ सबसे हाई रहती है, बाकी की कट ऑफ सबसे नीचे ही रहती है। नक्सल एरिया हो गया, बॉर्डर एरिया हो गया, फीमेल की कट ऑफ भी इससे नीचे रहती है। तो फीमेल के बारे में अलग से मैं बताऊँगा अगर आप कमेंट करेंगे तो। यहाँ आप देखेंगे तो एसटी की तिरपन थी, ओबीसी की पैंसठ गई थी। बिहार की बात करें तो यूआर की गई थी इकसठ, बाकी ईडब्ल्यूएस की गई थी छप्पन, एससी की गई थी अड़तालीस, एसटी की गई थी बासठ, इकसठ गई थी आपका ओबीसी कैंडिडेट्स की। वहीं दिल्ली की मैं बात करूँ तो इकसठ गई थी यूआर की, चौवालीस गई थी ईडब्ल्यूएस की, साठ गई थी आप देख सकते हैं एससी की पैंतालीस, एसटी की सत्तावन जो है गई थी ओबीसी की। उत्तराखंड की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इकसठ दशमलव यानी लगभग बासठ गई थी आप देखेंगे तो जनरल की चौवन गई थी, ईडब्ल्यूएस की पचपन गई थी, एससी की चौंसठ गई थी, एसटी की उनसठ गई थी, ई मतलब ओबीसी कैटेगरी की। और राजस्थान की मैं बात करूं तो यहाँ पर सड़सठ दशमलव पाँच नौ गई थी जनरल कैटेगरी की, वहीं उनसठ गई थी ईडब्ल्यूएस की, यानी साठ मान सकते हैं, साठ गई थी एससी की, पैंसठ गई थी ओ, मतलब एसटी की, और सड़सठ दशमलव आठ नौ यानी अड़सठ गई थी ओबीसी कैटेगरी की। वहीं पर एमपी की चौंसठ गई थी, जनरल की बावन गई थी, ईडब्ल्यूएस की अट्ठावन गई थी, आप देखेंगे तो एससी की पैंतालीस गई थी, एसटी की, उसके बाद पैंसठ गई थी ओबीसी कैंडिडेट्स की। झारखंड की मैं बात करूँ तो यहाँ देखेंगे तिरपन गई थी, जनरल की तीस गई थी, ईडब्ल्यूएस की उनतालीस यानी चालीस गई थी, आप देखेंगे तो लगभग एससी की बयालीस गई थी, एसटी की छप्पन गई थी, यहाँ पर देखेंगे तो ओबीसी कैंडिडेट्स की। हरियाणा की बात करें तो तिरसठ गई थी, जनरल की इकसठ गई थी, यहाँ पर आप देखेंगे तो ईडब्ल्यूएस की, तो ये अप्रॉक्स में मैं बता रहा हूँ, बाकी आप पॉइंट में आप देख सकते हैं दिया हुआ है। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे सत्तावन दशमलव तीन सात गई थी एससी की, एसटी की कोई वैकेंसी नहीं थी। उसके बाद यहाँ देखेंगे बासठ दशमलव आठ गई थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं तो किसकी, तो यहाँ पर ओबीसी की। पंजाब में देखेंगे अड़तीस दशमलव चौंसठ, उसके बाद यहाँ देखेंगे ये जनरल की थी, ये यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की थी, ये एससी की थी, एसटी की कोई वैकेंसी नहीं थी, ओबीसी की सैंतालीस दशमलव चार एक गई थी। हिमाचल प्रदेश की बावन दशमलव दो नौ, वहीं पर ईडब्ल्यूएस की उनतालीस दशमलव दो आठ गई थी, एससी की अड़तालीस दशमलव पाँच चार, वहीं एसटी की देखेंगे तो बावन दशमलव एक तीन गई थी, और यहाँ पर आप देखेंगे तो पचास दशमलव पाँच चार दो गई थी यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की। चंडीगढ़ से देखेंगे तो बयालीस दशमलव जीरो चार गई थी, यूटी है तो जनरल की ईडब्ल्यूएस की कोई वैकेंसी नहीं थी, सैंतीस दशमलव तीन नौ गई थी एससी की, एसटी की कोई वैकेंसी नहीं थी, उनतालीस दशमलव उनतीस दशमलव नौ चार यहाँ पर ओबीसी कैंडिडेट्स की कट ऑफ गई थी। छत्तीसगढ़ की मैं बात करूँ तो छियालीस दशमलव जीरो चार, ईडब्ल्यूएस की देखेंगे पच्चीस दशमलव जीरो आठ, वहीं देखेंगे एससी की तिरालीस दशमलव एक एक, उसके बाद यहाँ देखेंगे एसटी की सैंतीस दशमलव सात आठ और पचपन दशमलव चार तीन गई थी ओबीसी की। तो यहाँ आप देखेंगे इस नीचे जब आएंगे तो यहाँ देखेंगे झारखंड से जब शुरू करेंगे तो हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ और छत्तीसगढ़ की कट ऑफ लो गई थी। ये लो जोन में हरियाणा को छोड़ दिया जाए अगर तो यहाँ पर। बाकी अगर आप ऊपर के जोन देखेंगे तो यूपी, बिहार, दिल्ली, उत्तराखंड, राजस्थान, एमपी और यहाँ पर आपका हरियाणा बीच में आ जाता है। तो इसकी कट ऑफ जो है थोड़ी सी हाई गई थी, यानी आप समझ सकते हैं साठ से पैंसठ के बीच में इसकी कट ऑफ थी। उ-, उसी का डाटा लेकर मैंने बनाया है, क्योंकि इस बार क्या हुआ है कि पेपर का पैटर्न चेंज हो गया है। 160 नंबर का आपका होने वाला है पेपर, और यहाँ पर दोस्त आप देखेंगे तो टोटल जो है अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो 160 नंबर का इस बार पेपर बनने वाला है। और यहाँ पर मैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी पीईटी के कट ऑफ के बारे में बताऊंगा, फाइनल कट ऑफ के बारे में नहीं बताऊंगा। फाइनल कट ऑफ आप मान सकते हैं लगभग डेढ़ से दो नंबर, अभी उसके बारे में कोई औचित्य भी नहीं है बताना। तो यहाँ पर इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल में, यहाँ पर जो कट है यहाँ पर या तो वैकेंसी नहीं थी या तो उस कैटेगरी के मतलब लोग बिलोंग नहीं कर सकते। जैसे हरियाणा में क्या है एसटी कोई नहीं है, दिल्ली में देखेंगे तो एसटी नहीं है, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं चंडीगढ़ में एसटी नहीं है। तो इस तरीके से या तो वैकेंसी नहीं थी यहाँ, या तो यहाँ पर वहाँ पर वो कैंडिडेट्स ही नहीं थे। चलिए यहाँ पर देखते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। तो यहाँ देखेंगे एसएसएफ के बारे में, तो ये फीमेल की कट ऑफ है एसएसएफ की। यहाँ ईडब्ल्यूएस की सड़सठ गई थी, एससी की गई थी चौंसठ, एसटी की गई थी इकसठ, ओबीसी की गई थी सत्तर और यहाँ पर यूआर की गई थी बहत्तर कट ऑफ। और वहीं पे देखेंगे तो महिलाओं के लिए तीस हज़ार नौ सौ सड़सठ टोटल कैंडिडेट क्वालिफाई किए गए थे पीटी एग्जाम के लिए। और यहाँ पर देखेंगे एसएसएफ की कट ऑफ मेल की तो ईडब्ल्यूएस की छिहत्तर गई थी, एससी की बहत्तर गई थी, एसटी की गई थी इकहत्तर, ई एक्स सर्विसमैन की उनतालीस गई थी, ओबीसी की अठहत्तर गई थी, यूआर की लगभग अस्सी गई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने पूरा बताया, date of birth last candidates के हैं जी जो सिलेक्टेड हुए थे। अब आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पर देखेंगे दोस्त, यहाँ पर टोटल ढाई लाख कैंडिडेट को यहाँ पर क्वालिफाई किया गया था अलग-अलग कैटेगरी के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं कि बासठ सौ बयालीस ई डब्ल्यू एस के, सतहत्तर उन्नीस एस सी के, बावन सड़सठ एस टी के, उसके बाद पचपन हज़ार एक सौ सत्तर ओ बी सी के ये जनरल में क्वालिफाई थे। यानी ये जो एक लाख का डेटा है ये इसमें क्वालिफाई कराए गए थे। अब मैं बात करूँ SSC GD 2022 की कट ऑफ के बारे में, तो यहाँ पर देखेंगे टोटल इस बार जो सीट है वो लगभग जस्ट डबल आप मान सकते हैं, यानी बीस हज़ार सीटें ज़्यादा हैं इस बार, पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी है और फॉर्म वही लगभग अप्रॉक्स में लगभग पैंतालीस लाख के आसपास पड़े हैं। इस बार पैटर्न थोड़ा सा बदला हुआ है, तो इस बार मतलब हुआ क्या है कि 80 क्वेश्चन हो गया है और यहाँ पर 60 मिनट में आपको करना है, थोड़ा सा टाइम भी कम हो गया है, क्वेश्चन भी इन्होंने थोड़ा सा कम कर दिया है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लगभग सेम चीज़ें होने वाली है। तो एसएससी हर एग्जाम का पैटर्न चेंज कर रहा है तो इसका भी कर इसका भी इसने कर दिया है। बात मैं करूँगा कट ऑफ की, तो यहाँ पर यूपी, बिहार, दिल्ली, उत्तराखंड, राजस्थान, एमपी और हरियाणा। पेपर आपका 160 नंबर का है। यहाँ पर ये पीटी की कट ऑफ मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप इन राज्यों से बिलोंग करते हैं तो आप लगभग इतना सेफ स्कोर मान सकते हैं, ये पीटी के लिए बुलाया जाएगा। यूपी, बिहार, दिल्ली, छत्ती, उत्तराखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा, ये आपके वो जोन है जहाँ से कट ऑफ थोड़ी सी हाई जाती है। अगर आपका राज्य छूट गया है तो आप कमेंट करिएगा, वहाँ से मैं उसके लिए अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। चलिए बात करता हूँ, तो यहाँ पर अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं, अगर पंचानवे से सौ के बीच में स्कोर करते हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में है, आपको पीटी के लिए बुलाया जाएगा। बाकी दो से पाँच नंबर आप इसमें प्लस मान सकते हैं पीटी के बाद फाइनल कट ऑफ के लिए। वहीं ओबीसी हैं तो चौरानवे से निन्यानवे के बीच में कट ऑफ रहने की उम्मीद है। ईडब्ल्यूएस अट्ठासी से बानवे के बीच में ये 160 नंबर में कट ऑफ गई है। वो भी मैंने, आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया था पिछले डेटा के आधार पर, उसी के आधार पर मैं कट ऑफ बता रहा हूँ। वैकेंसी थोड़ी सी ज़्यादा है तो कट ऑफ इससे थोड़ा सा लो ही आप मान सकते हैं, इससे हाई तो रहने की उम्मीद कम ही है। बाकी नॉर्मलाइजेशन पे डिपेंड करेगा पेपर कैसा है उस लेवल पर। और यहाँ पर आप देखेंगे एससी की 80 से तिरासी के बीच में, वहीं एसटी की मैं बात करूँ अठहत्तर से बयासी के बीच में। ये दोस्त अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ आप देखेंगे झारखंड, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ और यहाँ पर छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं ये लोअर जोन में आते हैं, यानी इसकी कट ऑफ आप देखेंगे तो थोड़ा सा, यानी इसकी कट ऑफ आप देखेंगे तो थोड़ा सा लो ही रहेगी। झारखंड, पश्चिम बंगाल, झारखंड, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ और यहाँ पर छत्तीसगढ़ आप देख सकते हैं। अगर मैं बात करूँ दोस्त यूआर की, तो यूआर आप देखेंगे तो यानी जनरल की, तो चौंसठ से तिरासी के बीच में ये वेरिएशन इतना दिख रहा है आपको, बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, लगभग अठारह उन्नीस नंबर का वेरिएशन आपको देखने को मिल रहा है। तो इसका कारण ये है कि आपने देखा होगा जो मैंने यहाँ पर कट ऑफ दिखाई है आपको, ये आप देख सकते हैं। यहाँ आप देखिए, यहाँ आप देखेंगे यहाँ पर तिरपन था झारखंड का और यहाँ पर पंजाब का अड़तीस ही है और यहाँ इसका देखेंगे तो बयालीस है छियालीस है, तो इसलिए इतना वेरिएशन मैंने लिया हुआ है, इसी के आधार पर मैंने इस कट ऑफ को बताया हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, तो यहाँ चौंसठ से तिरासी के बीच में, वहीं ओबीसी अड़सठ से बहत्तर के बीच में अगर आप बिलोंग करते हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में है, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है।
वहीं अगर मैं बात करूँ ईडब्ल्यूएस की तो आप बयालीस से चौंसठ के बीच में है, तो ये वेरिएशन ज़्यादा इसलिए दिख रहा है, मैंने आपको कारण भी बता दिया किस लिए दिख रहा है। वहीं एससी की बात करूँ तो अगर छप्पन से साठ के बीच में अगर आप स्कोर करते हैं, इन राज्यों से अगर आप बिलोंग करते हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में है। वहीं अगर एसटी कैंडिडेट्स हैं पैंतालीस से इक्यावन के बीच में है तो बिल्कुल सेफ जोन में है, आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होने वाली है, आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, आपके सिलेक्शन हो जाएंगे। बाकी ये वीडियो आपको कैसा लगा, मेरा एनालिसिस आपको कैसा लगा, एक लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा। Okay, thank you.